Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10th. तो भाई जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ क्लास 9th और class 10th साइंस, और पढ़ाने नहीं वाली हूँ, पढ़ा रही हूँ और बहुत अच्छे से बेटा हमारी क्लास 9th और class 10th की साइंस भी चल रही है, जिसमें हमारे लाइव सेशंस भी चल रहे हैं कंटिन्यूस। मैं आपके लाइव सेशंस ले रही हूँ फुल वीक के। आ, मतलब अगर आ, जो class 10th है उनका लाइव सेशन बेटा आपका थर्सडे के दिन आता है छह से सात बजे, तो अगर आप मिस कर रहे हैं तो छह बजे जल्दी से मेरे लाइव सेशंस को अटेंड करिए और मेरे ये वाले सेशंस को जरूर देखना है जो तीन बजे आपको मिल जाते हैं। और स्टूडेंट्स आपको पता है कि Magnet Brains आपको free of cost education provide कराता है। अगर आप लोग cbsE बोर्ड से आते हैं बेटा तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes. Students अगर आपको E-books एंड E-Notes चाहिए उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाओ और जल्दी से ग्रैब करो। और आप हमें फॉलो कर सकते हो through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. और आपको पता है कि साइंस बहुत चिल तरीके से हम लोगों ने कर, मतलब पढ़ भी लिया। अभी तक हम लोगों ने बेटा ये जो हमारा चैप्टर चल रहा है the human eye and the colourful world, इसका कितने पार्ट हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, मतलब कि क्या क्या टॉपिक्स हम लोगों ने देखे हैं। हमने ह्यूमन आई को देखा है, अकोमोडेशन को देख लिया, हमने डिफेक्ट्स ऑफ ह्यूमन आई को देख लिया। आज के सेशन में बेटा हम लोग क्या देखेंगे, glass prism को आज के सेशन में हम लोग देखने वाले हैं। तो it is very important session, बिल्कुल भी मिस मत करना। अपने सब फ्रेंड्स को बता दो कि मैम आज glass prism बताने वाली है, तो सबको अपने फ्रेंड्स को भी यहीं पर ले आओ और जल्दी से सेशन को लाइक करो और रेड हार्ट को कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो लेट्स स्टार्ट द सेशन बेटा। तो आज का टॉपिक हमारा क्या है, देखो glass prism. तो what is glass prism? First of all this question comes, uh, comes in your mind कि मैम glass prism होता क्या है? It is an optical element. Optical element क्या होता है बेटा कि अगर आप इससे रे को पास करेंगे, किसी भी लाइट को यहाँ से पास कराने की कोशिश करेंगे तो उस uh, जो लाइट है वो, वो क्या फिनोमेना को फेस uh, करेगी, रिफ्रैक्शन फिनोमेना को वो फेस करेगी। आपको मैंने एक बात बताई थी कि ऑप्टिकल जो चीजें होती हैं, ऑप्टिकल का मतलब होता है कि they have the tendency to bend the light, ये बेंट कर सकती हैं लाइट को, वही होते हैं। तो prism भी एक वही उस तरीके का ऑप्टिकल एलिमेंट होता है जिससे अगर आप किसी इंसिडेंट रे को पास कराएंगे बेटा तो वो रिफ्लेक्शन ना करके रिफ्रैक्शन वाले फिनोमेना को क्या करने वाली है, फेस करने वाली है। तो पहले सबसे पहले क्विक रिवीजन ले लेते हैं रिफ्रैक्शन पे, उसके बाद बेटा मैं आपको glass prism को बताने वाली हूँ। और आज के सेशन में बेटा हम लोग rainbow को भी देखेंगे, तो बहुत ही मजेदार सेशन होगा, मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। तो लेट्स स्टार्ट द सेशन बेटा। देखो मैंने अभी आपसे क्या बोला, मैंने अभी आपसे ये बोला कि जो आपका prism है वो एक ऑप्टिकल एलिमेंट है जिसमें से अगर आप किसी लाइट को पास कराएंगे तो वो लाइट क्या है, वो रिफ्लेक्शन वाले फिनोमेना को फेस करने वाली है। ये बात बताई मैंने आपको। तो सबसे पहले मैम हमारे दिमाग में यही नहीं आ रहा कि रिफ्लेक्शन क्या था। कोई नहीं, हम है ना यहाँ पे, क्यों नहीं आ रहा आपके दिमाग में, रुकिए। देखिए मान लीजिए यहाँ पर स्टूडेंट के दो मीडियम है। मैंने आपको एक बात बताई थी कि रिफ्रैक्शन होने के लिए आपको दो मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। एक होता है आपका डेंसर मीडियम, बताई थी या नहीं बताई थी कि भाई for refraction, for refraction we need two mediums, two mediums, हमें दो मीडियम्स की जरूरत पड़ेगी बेटा। पहला है आपका कौन सा, डेंसर मीडियम, और फिर है आपका बेटा क्या, rarer medium, rarer medium, denser medium और रेयरर मीडियम, ये दो मीडियम आपके होते हैं अगर आपको रिफ्लेक्शन कराना है। फिर मैंने आपको एक बात बताई थी बेटा कि डेंसर मीडियम में जो आपकी स्पीड ऑफ लाइट होती है वो स्लो होती है। क्या आपको याद आ रहा है वो सब कुछ? भाई मैंने बहुत अच्छे से आपको चैप्टर करा दिया है। अगर आपने लाइट एंड वो रिफ्लेक्शन एंड रिफ्लेक्शन वाला चैप्टर मिस कर दिया बेटा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, जाओ और जाकर देखो, मेरी प्लेलिस्ट में आपको सारे के सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे जितने मैंने अभी तक आपको करा दिए हैं। तो डेंसर मीडियम में हम ये देखते हैं कि स्पीड ऑफ लाइट होती है स्लो, स्पीड ऑफ लाइट होती है स्लो। क्यों? मैंने आपको बताया था ऐसा भी, उसका रीजन मैंने आपको ये बताया था कि क्योंकि यहाँ पे एटम ज्यादा होते हैं तो लाइट को ज्यादा एटम से क्या करना होता है, मतलब कि इंटरेक्शन करना होता है। बट अगर हम लोग रेयरर मीडियम की बात करेंगे बेटा, तो यहाँ पे जो आपकी स्पीड ऑफ लाइट होती है, स्पीड ऑफ लाइट कैसी होती है आपकी, यहाँ पे स्पीड ऑफ लाइट आपकी ज्यादा होती है, मतलब यहाँ पे ज्यादा तेजी से जो आपकी लाइट है वो ट्रैवल करती है। ये बात आपको समझ में आती है? यस मैम, ये बात हमें समझ में आती है, इतना आप याद रखो, ठीक है। तो अब मतलब कि यहाँ पे मैंने दो मीडियम्स ले लिए हैं बेटा, वो क्या ले लिया मैंने आपका यहाँ पे, एक तो मैंने ले लिया है आपका ये, लेट्स से कि मैंने ये वाटर ले लिया है एंड इसको मैंने एयर ले लिया है। ओके डन, इसको मैंने वाटर ले लिया और इसको मैंने एयर ले लिया। ओके डन, यस मैम। अब मान लो बेटा आपने क्या करा, आपने एक रे को, मतलब एक रे आ रही है आपकी कैसे, इस तरीके से, ठीक है, और वो एक एंगल मतलब कि ऐसी थोड़ी सी डेविएट होकर आनी चाहिए, ठीक है, ऐसे ऑब्लिकली आनी चाहिए वो। तो जैसी वो आएगी वाटर पर, तो अब आप एक बात देखो, एयर एक अलग मीडियम है आपका, एयर आपका कैसा मीडियम हो जाएगा बेटा, एयर हो जाएगा आपका कैसा मीडियम, जल्दी से बताइए, एयर हो जाएगा मैम हमारा रेयरर मीडियम, और वाटर हो जाएगा हमारा बेटा कैसा, डेंसर मीडियम, डेंसर मीडियम। अब मैंने आपको क्या बोला, अभी मैंने आपको यहाँ पे क्या चीज पढ़ाई कि रेयरर मीडियम में जो आपकी स्पीड ऑफ लाइट होती है बेटा वो क्या होती है, वो ज्यादा होती है, बट जो डेंसर मीडियम होता है उसमें आपकी स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है बेटा, कम होती है। तो इसका मतलब ये जो स्पीड ऑफ लाइट है, मतलब यहाँ से तेजी से आ रही होगी लाइट। अब आपको पता है कि रिफ्लेक्शन तो होने से रहा, मतलब रे ऐसे तो जा नहीं सकती, तो ये क्या करेगी बेटा, आपको पता है सबको नॉर्मल के बारे में, कोई भूला तो नहीं है, नॉर्मल बहुत अच्छे से बनाने की सिखाई थी, 90 डिग्री के एंगल पे जो डलेगी सरफेस के साथ, यस मैम। तो ये हमारी हो जाएगी नॉर्मल, ठीक है, और ये जो है ये हमारी इंसिडेंट रे, इंसिडेंट, ये हमारी इंसिडेंट रे, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, हम लोग यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करेंगे बेटा कि अब ये रे एज इट इज पास नहीं कर सकती क्योंकि मीडियम चेंज हो गया है, ठीक है। अगर ये सेम मीडियम में होती तो ये एज इट इज निकल जाती, जैसी आई थी उसी एंगल से सेम निकल जाती, there is a no deviation in the angle of the ray. But if the medium has changed, ठीक है, if the medium has changed तो what we will observe here, we will observe that कि आपकी जो रे है वो ऐसे ना निकल के वो नॉर्मल के या तो अवे या फिर टुवर्ड्स जाएगी, या तो नॉर्मल से दूर या फिर नॉर्मल के करीब। और मैंने आपको एक चीज बताई थी बेटा कि अगर आपकी रे रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में ट्रैवल कर रही है तो आपकी जो रे होगी, हम्म, जो आपकी अब रिफ्लेक्शन होने वाला, तो अब वो रे क्या कहलाएगी आपकी, रिफ्लेक्टेड रे कहलाएगी। तो अब वो रिफ्लेक्टेड रे क्या किधर साइड को बेंड करेगी, टुवर्ड्स द नॉर्मल। तो इसका मतलब ये इस तरीके से बेंड कर जाएगी, ठीक है, कैसे, कुछ ऐसे।
This phenomena is called refraction. क्या होता है बेटा ये आपका? ये होता है आपका रिफ्रैक्शन। तो इसका मतलब ये वाली जो है ये है आपकी क्या, रिफ्रैक्टेड रे। क्या है बेटा ये? ये हमारी रिफ्रैक्टेड रे। आया समझ में? नहीं आया? आया? बताओ जरा, आया समझ में? यस मैम आ गया। क्या आपको इतना समझ में आया बेटा? रिफ्लेक्शन समझ में आया क्या होता है? यस मैम आ गया रिफ्लेक्शन समझ में हमें। तो हम देखते हैं बेटा, आप कुछ और चीजें भी सीखो यहाँ पे, क्योंकि देखो ज-, आ, मेरे सेशंस लेने का एक फायदा मैं आपको बताती हूँ यहाँ पे। मैं, आप बोलेंगे मैम आप अपनी वो करनी, फायदा सुनो पहले, ठीक है, फिर आप खुद बता देना कि आपको क्या सच में वो चीज लगती नहीं लगती। मेरा सेशन लेने का फायदा है, मैंने आपको बताया glass prism पढ़ना है, मैंने आपको बताया rainbow पढ़ना है, बट सबसे पहले जो जो चीजें उसके अंदर लगने वाली है उसको पहले बेस बनवा लो मेरे साथ। तो मैं शुरू में बेटा बेस बना देती हूँ सेशन का, ठीक है। अब जैसे आपको ये समझ में आ जाएगा ना, फिर आप देखो कैसे rainbow नहीं चमकता, फिर मैं देख लूंगी यहीं पे खड़ी हूँ मैं, कैसे आपको glass prism नहीं चमकेगा। तो बहुत ईजी है भाई, कुछ, कुछ टफ नहीं है। साइंस तो टफ है ही नहीं, आपको क्यों लग रही है साइंस टफ? अगर आप मेरे साथ साइंस को कंटिन्यू करें तो साइंस से ईजी सब्जेक्ट मतलब कोई हो ही नहीं सकता आपके लिए। अब इतना ईजी मैं आपको बना दूंगी, मैं हर चीज को डिटेल में पढ़ा रही हूँ, हर चीज का डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको दे रही हूँ, जिससे आपको बोर्ड्स में अगर क्वेश्चन कहीं से भी फंसा, देखो आपको बिलीव नहीं होगा, ये जितना भी पढ़ाया जाता है ना यहाँ पे, जितने भी क्वेश्चंस लेकर आती हूँ मैं, हर चीज जो भी आपको बताती हूँ, वो सारी ना एक एनालिसिस के बाद आती है आपके सामने। मतलब कि पूरा मैंने सारे बोर्ड्स के पेपर देखे हुए होते हैं, मुझे पता है क्वेश्चन कहाँ से बनेगा। तो ये सारी चीजें बेटा बहुत मैटर करती हैं, क्योंकि आपका टीचर अच्छे से जानता है कि कहाँ से क्या चीजें आनी है। तो आप बिल्कुल भी ये मत सोचिए मैम ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, बहुत ईजी है, सब कुछ हो जाएगा, मैं हूं ना यहाँ पे, सब हो जाएगा, ठीक है। आप जैसे आप देखेंगे मैं आपको ये समझा रही हूँ, तो ये आपके ये नहीं है कि मैम ये तो आता है, ये तो ये कहाँ है इस चैप्टर में, ये है इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर आपको क्या समझना है बेटा, अगर आपको rainbow फॉर्मेशन समझना है तो आपको रिफ्लेक्शन आना चाहिए, और रिफ्लेक्शन पिछले चैप्टर में था एंड ये आपका बोर्ड में आया है, समझ रहे हैं? यस मैम। अब हम देखते हैं बेटा नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में बनने वाला जो एंगल होता है उसको हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या बोलते हैं हम उसको? एंगल ऑफ इंसिडेंस बोलते हैं। और नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के बीच में बनने वाला एंगल जो होता है बेटा उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बोलते हैं। तो इसका मतलब यहां पर this is the angle I and this is angle R, ठीक है। तो मतलब कि एंगल ऑफ इंसिडेंस भी समझ में आ गया आपको क्या होता है angle of incidence. Angle of incidence क्या होता है बेटा? एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है angle between normal and incident ray. Incident ray and normal के बीच में जो एंगल बनता है बेटा वो एंगल क्या कहलाता है आपका? वो कहलाता है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस। समझ में आया वाला पॉइंट? Yes ma'am. नेक्स्ट आते हैं बेटा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होता है बेटा? जो रिफ्रैक्टेड रे और किसके बीच में बनता है? नॉर्मल के बीच में बनता है। Angle between normal and refracted ray. समझ में आ रहा है इतना पॉइंट? एंड रिफ्रैक्टेड रे। अगर आपको इतना पॉइंट समझ में आ रहा है ना, मैं गारंटी दे रही हूँ आपका सेशन क्लियर होता जा रहा है। हाँ, और जल्दी सेशन को लाइक करो, जितने बैठे हैं जल्दी सेशन को लाइक करो। पहले आप इतने का स्क्रीनशॉट लो, क्योंकि अभी मेरे को आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज पढ़ानी है। लो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लिया, डन, आगे बढ़े, ओके ठीक है। अब वो बात ये है स्टूडेंट्स, ये तो एक मीडियम की कहानी थी। अगर मैं आपसे ये चीज बोलूं कि There is a rectangular glass slab here, there is a rectangular glass slab here, okay. This is what, this is rectangular glass slab. And you know मैंने क्या करा, मैंने मीडियम चेंज करा। अब आप बोलेंगे मैम कैसे किया आपने मीडियम चेंज? देखो अभी देखो मेरा करिश्मा, मेरा करिश्मा ये है कि मैं एयर से लाइट मारूँगी, ठीक है, मैं एयर में से लाइट को पास कराऊँगी और मेरे पेन को दौरे पड़ चुके हैं, ये अलग रंग बदलेगा अपने, अभी आप देखना, चलो कोई नहीं। तो स्टूडेंट हम लोग यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा, हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि आपकी एयर से रे आ रही है, ये रे क्या कहलाएगी आपकी, ये रे आपकी कहलाएगी incident ray, correct. This is what, this is incident ray, this is what, this is incident ray. And as we all know कि यहाँ पे नॉर्मल है। अब मीडियम हो गया चेंज, एयर से ग्लास स्लैब में आ गई वो, मतलब कि ग्लास स्लैब तो आपका सॉलिड होता है बेटा, अब वो एयर आपकी क्या होती है, एयर तो मतलब कि आपकी गैस होती है, तो मतलब मीडियम चेंज, तो मतलब एयर यहाँ पे क्या है, एयर है आपकी रेयरर मीडियम, बट आपका जो रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है बेटा ये क्या है, ये है आपका डेंसर मीडियम, ये क्या है आपका, ये है आपका डेंसर मीडियम, डेंसर मीडियम। समझे इतना पॉइंट? यस मैम, ये चीज हम लोग को समझ में आ गई। उसके बाद अब आप देखो तो अगर ये रेयरर से डेंसर मीडियम आ रही है तो क्या होगा, रिफ्रैक्शन का फिनोमेना होगा। तो इसका मतलब मैम ये जो रे यहाँ पर आ रही है टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड करेगी। टुवर्ड्स द नॉर्मल क्यों बेंड करेगी बेटा, क्योंकि मैंने आपको बताया था स्पीड ऑफ लाइट क्या हो जाती है, कम हो जाती है डेंसर मीडियम में आके, इसलिए नॉर्मल के टुवर्ड बेंड कर जाती है। डन, यस मैम। उसके बाद हम ये देखेंगे कि ये रे यहाँ से निकल जाएगी, तो अब ये रे यहाँ से निकलेगी तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, this is the normal here, ये नॉर्मल है ना, ओ, एक मिनट, यहाँ पे क्या है, ये आपकी नॉर्मल है। तो ये वाली जो रे थी this is incident ray, and ये जो रे है जो, अ, रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब से पास हो रही है, this is your refracted ray, this is what, this is refracted ray. अब नाउ हम ये देख रहे हैं बेटा कि ये रिफ्रैक्टेड रे यहाँ से निकल गई ग्लास स्लैब से, तो अब ये ग्लास स्लैब से वापस कहाँ आ रही है बेटा, ये वापस आ रही है एयर में। तो इसका मतलब अब मीडियम चेंज हो रहा है, अब वो अ, डेंसर मीडियम से रेयरर में आ रही है, तो इसका मतलब कि अब जो आपकी ये रे है बेटा वो क्या करेगी, वो अवे फ्रॉम द नॉर्मल चली जाएगी। तो इसका मतलब ये क्या होगा, ये आपका अवे फ्रॉम द नॉर्मल चलेगी। और इस रे को जो रिफ्रैक्टेड रे निकलती है जब आपकी किससे, मीडियम से दूसरे मीडियम में जाने के लिए, तो इस रे को हम बोलते हैं बेटा इमर्जेंट रे। क्या बोलते हैं हम इसको, हम इसको बोलते हैं इमर्जेंट रे। क्या बोलते हैं हम इसको, हम इसको बोलते हैं emergent ray. And this is very important concept, please don't miss the session. And बिल्कुल भी अभी मत उठ के चले जाना, बिल्कुल भी मत उठ के चले जाना, ठीक है। तो दिस इज इमर्जेंट रे। तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा, हम लोग यहाँ पे ये देखते हैं कि आपका इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में जो एंगल बनता है बेटा वो क्या होता है, वो होता है आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस। होता नहीं होता, अभी बताया मैंने पीछे बात। फिर जो आपका, अ, नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के बीच में एंगल बनता है बेटा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बोलते नहीं बोलते हैं। अब हम देखेंगे बेटा किसके बीच में, यहाँ पर इमर्जेंट रे और नॉर्मल के बीच में जो एंगल बनेगा उसको हम लोग बोलेंगे एंगल ऑफ इमरजेंस। क्या बोलते हैं बेटा हम उसको, हम उसको बोलते हैं एंगल ऑफ इमरजेंस। क्या बोलते हैं, Angle of emergent, emergent ray और नॉर्मल के बीच में एंगल जो बनता है उसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ इमर्जेंट। हम यहाँ पे क्या देखें, यही तो मैंने आपको लेटरल डिस्प्लेसमेंट समझाया था, याद आ रहा है? याद आ रहा है नहीं आ रहा आपको कि अगर हम ये ऐसे पास कराते हैं विदाउट एनी डेविएशन तो ये आपका पैरेलल होती है इमर्जेंट रे और क्या इंसिडेंट रे। तो this is your emergent ray जो क्या है आपकी जो रिफ्रैक्टेड रे जब निकली है ना मीडियम से तो वो इमर्जेंट फॉर्म की रे में निकली है। समझ गए ये नहीं समझे? जल्दी से बताइए। अगर ये चीज चमक गई है ना तो मैं गारंटी दे रही हूँ बस अगला टॉपिक तो यूँ चुटकियों में उड़ाओगे, ऐसे चुटकियों में साफ। पहले इतना स्क्रीनशॉट लो, समझ में आया? ओके डन, स्क्रीनशॉट ले लिया। अब आओ जरा यहाँ पे, ठीक है। तो देखो we have already studied the refraction of light through a rectangular glass slab, अभी पढ़ाई दिया मैंने आपको। In a rectangular glass slab the emergent, uh, ray are parallel to the incident ray, अभी पढ़ाया मैंने ये चीज आपको। Because the opposite faces of glass slab are parallel to one another, क्योंकि दोनों फेसेस पैरेलल है ना एक दूसरे के। The triangular glass prism is a transparent object made of glass having two triangular ends and three rectangular to one another. आप एक देखो, अ, यहाँ पे भी मेरे पास है नहीं, बट मैं आपको बना के दिखा दूँगी, डोंट वरी। आपके स्कूल लैब्स में जो फिजिक्स की लैब है उसमें आपने पक्का glass prism को जरूर देखा होगा, देखा है नहीं देखा है? आप देखते हैं वहाँ पे कि दो आपके इस तरीके से आगे पीछे ट्रायंगुलर फेस होते हैं और उ-, नीचे और ऐसे साइड में आपके तीन रेक्टेंगुलर स्लैब्स होते हैं। हाँ, next they are inclined at an angle, और ये एक एंगल पर इंक्लाइंड होते हैं to one another. The angle between its possible faces is called angle of the prism. और जो उनके फेसेस के बीच में एंगल होता है बेटा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ prism हम उसको बोल देते हैं। तो हम देखते हैं, please note that triangular prism is usually called glass prism and sometime even just a prism. तो triangular prism, glass prism, prism एक ही बात है, ठीक है, okay. This is because in refraction, देखो मैं बताती हूँ आपको, uh, how it looks. It looks like something like we have, uh, this figure, okay, ठीक है, we have this figure, <sighs> done. Now let's join the lines. रुको यार, okay, I hope are you getting my point from this, okay done. तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि क्या है और कैसा है। अब आप इस अगर डायग्राम को थोड़ा सा भी समझ पा रहे हैं ना, थोड़ा सा भी, तो आप ध्यान दीजिएगा, जहाँ पे मैं नंबर्स लिखूँगी ना वहाँ पे ध्यान देना। देखो जो आपको आगे वाला फेस नजर आ रहा है, इज इट ट्रायंगुलर और नॉट? है, बिल्कुल है। क्या ये, ये जो मैं आपको बता रही हूँ ना ऐसे मैं मार्क करके, ये ट्रायंगुलर है, बिल्कुल है। पीछे मैंने एक और ट्रायंगल बनाया था, ये वाला, क्या ट्रायंगल है? है। तो मतलब prism में ऐसे, अब आप समझ पा रहे होंगे, है ना। तो मतलब यहाँ पे आपके दो ट्रायंगल है, ठीक है। तो मतलब एक ट्रायंगल ये वाला, ठीक है, और एक ट्रायंगल पीछे वाला। अब एक बात बताओ मेरे को, क्या ये वाला रेक्टेंगल नजर आ रहा है जो दूसरी एंड से जोड़ा हुआ है मैंने? दो ट्रायंगल ऐसे लो, लो ट्रायंगल लो, ले लिए, इधर साइड से भी जोड़ दो, इधर साइड से जोड़ दो, नीचे से भी, मतलब तीनों साइड से एक रेक्टेंगुलर लग, एक रेक्टेंगल लगा दो, इधर रेक्टेंगल एक, उधर रेक्टेंगल एक, नीचे एक रेक्टेंगल, ठीक है। यहाँ पर ऐसे एक रेक्टेंगल ये नजर आ रहा है, एक रेक्टेंगल ये सामने से नजर आ रहा है और एक बेस में नजर आ रहा है, नहीं आ रहा है, आ रहा है या नहीं आ रहा, जल्दी से बताओ, आ रहा है ना। तो अब बस यही तो है prism, और क्या है, दिस ऑप्टिकल एलिमेंट। आप देखो अब मैंने इसको इस तरीके से दिखाया, अब आप मैं अगर आपको वैसे दिखा दूं, इसकी लाइनें वाइनें हटा के, तो आप बहुत अच्छे समझ जाएंगे। अब आप इसका थ्री डी विजन भी देख लो। अरे यार वो लाइन क्यों चली गई, बट इसको ना ऐसे ही रहने दो, ठीक है, क्योंकि आपको ऐसे ही दिखता है, वो ग्लास का होता है ना, आपको ऐसे नजर आता है। This is your, this is your glass prism, this is what, this is glass prism या prism, ठीक है, कुछ भी। और ये क्या है बेटा, ये आपका एक ऑप्टिकल एलिमेंट है। ऑप्टिकल एलिमेंट का, अगर ये ऑप्टिकल एलिमेंट है तो ऑप्टिकल एलिमेंट जो होते हैं बेटा, ऑप्टिकल एलिमेंट के पास टेंडेंसी होती है लाइट को बेंड करने की, तो भाई ये तो कर देगा, हम्म, ये क्या कर देगा, ये तो कर देगा, ठीक है। समझ में आया आप लोगों को वाला पॉइंट? चलो पहले इतने का स्क्रीनशॉट लो। अब ये जो इनके ले-, अ, यहाँ पे जो आपको दिख रहे हैं ना, ये एंगल ऑफ prism क्या है, इनके फेसेस के बीच में बनने वाले एंगल्स जो है, these are the angle of prism. This is because in refraction through a glass slab the emergent ray is parallel to the incident ray, but in refraction through a glass prism the emergent ray is not parallel to the incident ray, and this is very important point. ये आपको ध्यान रखना। जैसे आपको मैंने अभी एक चीज दिखाई थी यहाँ पे कि जब आप रेक्टेंगुलर स्लैब से ऐसे देखेंगे तो आप ये चीज ऑब्जर्व करेंगे इंसिडेंट रे और इमर्जेंट रे आपस में पैरेलल हैं। क्या है आपस में, ये पैरेलल है, ठीक है, यहाँ पे डन। बट अगर आप रेक्टेंगुलर उसकी मतलब क्या, अगर आप glass prism की बात करेंगे बेटा, तो glass prism आप एक चीज नोटिस करेंगे कि आपकी इंसिडेंट रे और आपकी इमर्जेंट रे पैरेलल नहीं होने वाली हैं, and this is very important point. और अभी आपको ये चीज समझ में भी आ जाएगी जब मैं आपको एक डायग्राम और एक आपको एक, अ, क्या कराऊंगी, एक पूरा केस अभी मैं दिखाने वाली हूँ। The emergent ray of light in a glass prism is not parallel to the incident ray of light because opposite faces of the glass prism are not parallel to one another. क्योंकि हम यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा, हम यहाँ पे ये चीज देखते हैं कि रेक्टेंगुलर स्लैब के अंदर इमर्जेंट रे और आपकी इंसिडेंट रे आपस में पैरेलल इसलिए थी क्योंकि वो उनके अपोजिट फेसेस पैरेलल थे। बट हम इसमें ये चीज ऑब्जर्व करते हैं बेटा glass prism के अंदर कि अपोजिट जो आपके फेसेस होते हैं वो कैसे होते हैं, वो पैरेलल नहीं होते हैं। समझ गए या नहीं समझे, जल्दी से बताइए, समझ गए ना पॉइंट? ओके, तो मतलब एक पॉइंट तो आपको यहाँ पे अच्छे से आ चुका है। अब आते हैं refraction of light through a glass prism। बहुत ईजी है, देखो ध्यान से मेरी बात देखना। अब देखो रिफ्रैक्शन कराते हैं यहाँ से, आ, इसी वाले में। देखो हम ना इसको पेपर पे बनाते हैं तो हम सीधा एक ट्रायंगल ही बनाते हैं, वरना बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी चीजें। हम तो टू डी यूज कर रहे हैं सारी चीजें, है ना, हम वहाँ पे थ्री डी नहीं बना सकते। तो आप सिंपल एक ट्रायंगल बनाकर भी अपने glass prism को शो कर सकते हैं, बस आपको एंगल सही से वहां पे दिखाना है, आपको रेस सही से वहां पे दिखानी है। तो when a ray of light passes through a glass prism, refraction of light occur both when it enters the prism as well as it leaves the prism. अब आपको पता है बेटा कि आपने, आपने glass prism को क्या रख रखा होगा एयर में नॉर्मली, क्लास में अगर आप एक्सपेरिमेंट को कर रहे हैं, कहीं पे भी आप एक्सपेरिमेंट को कर रहे हैं, तो आपने यूजुअली अपने glass prism को वहीं पर ही रखा हुआ। अब द पॉइंट इज दिस कि आपने एयर से लाइट को पास करा, मतलब एयर से जब आपने लाइट मारी थ्रू द glass prism, तो prism से लाइट पास हो गई, रिफ्लेक्शन हुआ होगा, एंड देन prism से आपकी लाइट निकल गई, तब भी रिफ्लेक्शन हुआ, क्योंकि मीडियम्स चेंज हो रहे हैं यहाँ पे। ये तो आपको समझ में आ गई है बात, ये मैंने आपको क्लियर कर दिया है कॉन्सेप्ट। अब इसमें कोई बच्चा मुझे ये नहीं बोलेगा मैम ये समझ में नहीं आया, क्योंकि मैम ने पहले ही बेस बना दिया है। हम्म, तो इसका मतलब मैम अगर हम कोई लाइट मारेंगे तो it will uh, show the refraction through the glass prism. Since the refracted surface of the prism are not parallel, therefore the emergent ray and incident ray are not parallel to one another. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम एक डायग्राम बनाएंगे। ओके, चलिए तो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे होता है आपका ये रिफ्रैक्शन और उसका फिनोमेना। तो स्टूडेंट सबसे पहले just make a triangle like this. Okay, इतना तो आप कर ही सकते हैं, या कोई मुझसे इस पे भी लड़ना चाहेगा? नहीं लड़ना चाहेंगे। ओके डन। तो अब हम देखते हैं बेटा, यहाँ पे हम लोग ये चीज ऑब्जर्व करते हैं कि ये यहाँ पे prism है, ठीक है, this is what, this is glass prism and it is solid. क्या? It is solid. अब यहां से बेटा आप एयर से लाइट को पास करा रहे हैं, जब आप एयर से लाइट को मार रहे हैं तो air is an another medium, air is an another medium and prism is an another medium, है ना। हम देखते हैं बेटा ये जो आपका glass prism है, this is your, this is your denser medium, this is your, this is what, this is the denser medium, ठीक है। And the, uh, here is air, so air is the, air is what, air is the rarer medium here, done, easy, rarer medium here. समझ में आ गया इतना पॉइंट आप लोगों को? यस मैम, ये चीज हम लोगों को अच्छे से क्लिक हो चुकी है। अब हमें क्या करना है बेटा, अब हम लोगों को ना यहाँ से अ glass prism आपको बना लिया, has been kept in its base, a ray of light AB is incident on the face. अब आप उसको फेस पे मार दो लाइट को, तो अब आपको क्या लगता है, अब आप बताइए मुझे, अब आप यही चीज ऑब्जर्व करोगे, जब आप ऐसे बनाओगे और आप ऐसे लाइट को फॉल कराओगे तो ऐसे तो पास तो होने से रही वो, क्यों क्यों नहीं होगी ऐसे पास, बताओ जरा। क्योंकि मैम यहाँ पर मीडियम चेंज है, यहाँ पर रिफ्लेक्शन या फिर वो सीधी नहीं जा सकती, यहाँ पर होगा रिफ्रैक्शन। क्या होगा बेटा यहाँ पे? रिफ्रैक्शन। आपकी रे सीधी तभी जा पाएगी जब आप सेम मीडियम में काम करा रहे हैं। क्या? तब आप इस सेम मीडियम में आप काम कर रहे हैं। इमेजिन करिए कि आप, अ, सिर्फ एयर में ही ये काम करा रहे हैं तो लाइट बेंड ही नहीं करेगी। लाइट बेंड ही इसलिए करती है कि मीडियम चेंज होता है और स्पीड ऑफ लाइट चेंज होती है because of the number of atoms present in the substance. समझ गए वाला पॉइंट? यस मैम। तो हम देखेंगे बेटा यहाँ पर जब हम नॉर्मल डालेंगे, ओ, जहां जब हम यहाँ पर ऐसे नॉर्मल डालेंगे तो this is the normal here, तो ये सीधे तो जाने से रही। हम्म, तो ये कहाँ पर आ गई बेटा, जल्दी से बताओ मुझे। ये आपकी रेयरर से डेंसर में आ रही है, तो मतलब ये टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड कर जाएगी। समझ गए वाला पॉइंट? यस मैम, ये टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड कर गई आपकी, तो दिस इज रिफ्लेक्टेड रे। अब now this refracted ray comes out of the prism, आएगी ना बाहर, ऐसा थोड़ी मैम अंदर ही रह गई, पी-, पीछे मैंने ब्लैक कपड़ा लगा रखा, वो बात अलग है, but you are just like के आप वहां पे फॉल करा रही हो, just falling, uh, fall the light on the prism. Okay, now this refracted ray comes out of the prism, then what will observe, you will observe that के यहां पर हमारा क्या रहेगा बेटा, यहां पर हमारा इस तरीके से नॉर्मल रहने वाला है, ये रहेगा नहीं रहेगा, मानते हो नहीं मानते हो? यहाँ पर हमारा नॉर्मल रहेगा, तो इसका मतलब ये एज इट इज तो नहीं निकल सकती, ये एज इट इज तो नहीं निकल सकती, तो ये क्या जाएगी। अब एक बात आप नोटिस करोगे, आप ये चीज ऑब्जर्व करोगे बेटा कि यहाँ पर आपकी जो रिफ्रैक्टेड रे है वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में आ रही है। कहाँ आ रही है बेटा? वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम आ रही है, तो वो थोड़ी सी ऐसे बेंड कर जाएगी अवे फ्रॉम द नॉर्मल। तो this is the emergent ray, this is what, this is emergent ray. क्या? दिस इज इमर्जेंट रे। समझ में आया वाला पॉइंट? नहीं समझ में आया? जल्दी से बताओ। कोई लड़ने का, किसका मेरे से लड़ने का मन है तो बता दो मुझे। अब हम इमर्जेंट रे बेटा, हम लोग देखते हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे ऐसे इमर्जेंट रे को ऐसे पीछे को एक्सटेंड करेंगे, करोगे नहीं करोगे? चलो वो मैं पॉइंट अभी आपको बताती हूँ। ये समझ में आया आप लोगों को या नहीं समझ में आया? जल्दी से बताओ, समझ में आया वाला पॉइंट या नहीं आया? आया कि नहीं आया? जल्दी बताओ। तो अब इतना समझ में आया, अब हम इसको खुद से बना के देखेंगे, ठीक है। तो आप देखो इस डायग्राम में वही चीज दिखा रही है कि ऐसे गई रे, ठीक है, नॉर्मल दिस, तो ये नॉर्मल देखो ऐसे तो जा नहीं सकती, तो ये नॉर्मल से कैसे जाएगी, टुवर्ड्स द नॉर्मल होके जाएगी। देन अब ये रे बाहर निकलेगी, this is the normal here. अब हम क्या देखेंगे बेटा, ये इमर्जेंट रे ऐसे निकल जाएगी, ठीक है। अभी मैं आपको एंगल ऑफ डेविएशन वगैरह सब सिखाऊँगी, डोंट वरी, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, मेरे साथ पढ़ रहे हो ये बात याद रखना बस। तो हम ये देखेंगे बेटा यहाँ पर कि this light comes like this, मतलब कि ये जो इंसिडेंट रे है आपकी वो ऐसा आ रही है। अब प्रॉब्लम ये है यहाँ पर कि मैम ये है हमारी इंसिडेंट रे, चलो ये प्रॉब्लम नहीं है कि इंसिडेंट रे, प्रॉब्लम बताती हूँ मैं आपको, इंसिडेंट रे, तो this is incident ray here. So हम यहाँ पे क्या चीज ऑब्जर्व करते हैं, हम यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करते हैं कि भैया मीडियम है रेयरर, ठीक है, और ये आ रही है डेंसर मीडियम में। तो हम यहाँ पे क्या चीज ऑब्जर्व करते हैं कि अब होगा रिफ्लेक्शन। तो मतलब जब हम यहाँ पे बेटा परपेंडिकुलर डालेंगे, आ, मतलब कि नॉर्मल डालेंगे ऐसे, this is normal here, this is normal here, this is what, this is normal. तो हम ये देखेंगे बेटा ये आपकी ऐसे एज इट इज तो जाने से रही, ऐसे थोड़ी चली जाएगी ये, अरे मीडियम चेंज हो गया, हाँ, तो ये कैसे जाएगी बेटा, ये जाएगी आपकी क्या, ये आपकी ऐसे चली जाएगी, जानी ऐसे चाहिए थी, देखो जानी ये ऐसी चाहिए थी, बट ये जाएगी नहीं ऐसी, क्यों? क्योंकि रिफ्लेक्शन हो रहा है मैम, मीडियम चेंज है। तो मतलब ये आपकी देखो अब ये, अ, रेयरर मीडियम से डेंसर मारी है तो टुवर्ड्स नॉर्मल जाएगी, मतलब कि कुछ ऐसी, ओ ये क्या हुआ, ये ऐसी आपकी चली जाएगी like this. This is refracted ray, this is what, this is बेटा refracted ray, this is refracted ray, done, yes ma'am. अब हम ये देखते हैं बेटा कि यहाँ से ये भी ऐसे सीधी जानी चाहिए थी, बस सीधी तो जाएगी नहीं, जाएगी क्या सीधी, बताओ जरा मुझे, क्या ये सीधी चली जाएगी? नहीं जाएगी मैम। तो यहाँ पे बेटा जैसे हम नॉर्मल डालेंगे, this is the normal here, है ना, आपको पता है ना यहाँ से आपका ये नॉर्मल हो जाएगा। तो हम ये देखेंगे बेटा अब ये आपकी, अ, डेंसर मीडियम से रेयरर में जा रही है, मतलब अब ये वापस से एयर में जा रही है ना, यहाँ पे एयर में आ रही है ये। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, ये आपकी अवे फ्रॉम द नॉर्मल भाग लेगी, ठीक है। ये क्या करेगी, this is the normal and ये अवे फ्रॉम द नॉर्मल आपकी भाग लेगी यहाँ पे। यार एक मिनट रुको, ये, ये क्या हुआ, ठीक है, तो ये अवे फ्रॉम द आपकी नॉर्मल भाग ली। तो this is your emergent ray, this is emergent ray. ये क्या हो जाएगी बेटा, ये हो जाएगी आपकी इमर्जेंट रे, है ना, समझ में आया वाला पॉइंट। और ये हो गया आपकी रिफ्लेक्टेड रे। अब आपको ये चीज अच्छे से पता है बेटा, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में जो एंगल बन रहा होगा, this is the angle of incidence here, this is angle of incidence here. हम्म, और आपका रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के बीच में जो एंगल बन रहा होगा बेटा यहाँ पर, this is the angle of refraction, angle of refraction. समझ गए वाला पॉइंट? Yes ma'am. उसके बाद बेटा नॉर्मल और इमर्जेंट रे के बीच में जो एंगल बन रहा होगा उसको हम बोलेंगे एंगल ऑफ इमरजेंस। बोलेंगे नहीं बोलेंगे बताओ जरा जल्दी से मुझे, क्या बोलेंगे नहीं बोलेंगे? हम लोग बोलने वाले हैं हम लोग यहाँ पे, यस मैम ये चीज हम लोग बोलने वाले हैं। अब मेरा एक आपके दिमाग में एक चीज मैं यहाँ पे डेवलप करना चाहती हूँ बेटा, देखो आपने एक चीज यहाँ पे ऑब्जर्व करी होगी, वो चीज ये है कि अगर यहाँ से मैं prism को हटा दूं, if I remove the prism here, तो आपको क्या लगता है इंसिडेंट रे कैसी जाएगी? इंसिडेंट रे फिर ऐसी जाएगी जिस पाथ से वो आ रही थी। मतलब कि अगर मैं prism को यहाँ से रिमूव कर दूं, ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, हम ये चीज ऑब्जर्व करेंगे, prism तो रिमूव हो गया, तो यहाँ से जो रे आई है इंसिडेंट रे, तो भले से नॉर्मल आपने डाला बट ये एज इट इज जाती, जाती है नहीं जाती? बिल्कुल जाती मैम। फिर बेटा हम लोग यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करते हैं, तो मतलब कि जानी, जानी तो वो ऐसी थी अगर prism नहीं होता तो, बट prism के होने की वजह से वो कितना डेविएट कर गई, वो मतलब कि इमर्जेंट रे कितना डेविएट कर गई, इतना डेविएट कर गई। बेसिकली ये इंसिडेंट रे आई, ये रिफ्रैक्शन हुआ एंड रिफ्रैक्शन के बाद वापस से रे निकल गई। तो इंसिडेंट रे, आपने इंसिडेंट रे डाली थी ना prism के ऊपर, तो इंसिडेंट रे prism से निकली कैसे? In the form of emergent ray. अगर prism नहीं होता तो वो सीधे निकल जाती इंसिडेंट रे, बट prism होने की वजह से वो सीधी ना निकल के वो इतने एंगल से निकली, मतलब इतना एंगल उसने चेंज करा अपना। This is called angle of deviation, angle of deviation, बात खत्म। This is your angle of deviation. क्या ये है आपका एंगल ऑफ डेविएशन। समझ गए या नहीं समझे? जल्दी से बताइए, समझ गए? समझ गए? यस मैम, चलो स्क्रीनशॉट लो पहले इसका, फिर बताती हूँ अभी और चीजें। ले लिया, अब आओ जरा यहाँ पे। तो देखो ये चीज तो आपको समझ में आई गई है, ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों को? आया नहीं आया समझ में? ओके मैम आ गया। तो अब हम देखेंगे बेटा व्हेन द रे ऑफ, ये आपने देख लिया यहाँ पे कि here also the emergent ray of light CD bends toward the base QR of the prism. When a ray of light passes through a prism, it bends toward the base of prism. In other words, when a ray passes through a prism, it bends towards the thicker part of the prism. ठीक है, अब, uh, if you look carefully at a figure, this figure, as you can see this, तो आप इस फिगर में वही चीज देख पा रहे हैं जो भी मैंने आपको बताया, इमर्जेंट रे क्या होता है, ये सारी चीजें। We will see that emergent ray CD is not parallel to the incident ray, there has been a deviation in the path of the light in passing through the prism. तो हम ये क्यों बोलते हैं बेटा कि इसमें पैरेललिटी क्यों नहीं होती है? देखो आप देखो ना, पैरेलल कब होती है बेटा, जो कभी भी मीट नहीं करेंगी। हम्म, तो हम यहाँ पे देख रहे हैं पैरेलल एक सेम डिस्टेंस पर चलती हैं ऐसे, ठीक है, सेम डिस्टेंस पर चलती है, बट क्या है आपको सेम डिस्टेंस पर चलती हुई नजर आ रही है? यहाँ पे ज्यादा, यहाँ पे कम है, यहाँ पे ज्यादा है डिस्टेंस। तो ये पैरेलल नहीं होती हैं जब हम glass prism की बात करते हैं। Easy peasy, done, okay next. तो बेटा अब आते हैं बेटा हमारा क्या, dispersion of white light by a glass prism. Next what, dispersion of white light by glass prism. देखो आपको मैंने क्या बोली, मैंने आपको एक बात ये बोली है कि आपका जो prism है वो एक तरीके से ऑप्टिकल एलिमेंट है, एक तरीके से क्या, वो एक ऑप्टिकल एलिमेंट ही है। ओके, ठीक है मैम, वो ऑप्टिकल एलिमेंट है। अब the point is this student कि जब वहां से एक व्हाइट लाइट पास करेगी तो dispersion का मतलब क्या होता है, dispersion का मतलब क्या होता है बेटा कि जब आपकी व्हाइट लाइट वहां से पास करेगी तो आप देखेंगे वो व्हाइट लाइट जो होगी वो आपकी सेवन कलर्स में क्या हो जाएगी, टूट जाएगी, ठीक है। And this phenomena is called dispersion of white light. समझ के वाला पॉइंट? Yes ma'am. एंड वो जो आपका स्पेक्ट्रम है बेटा, वो जो बैंड्स ऑफ कलर्स हैं उसको हम लोग बोलते हैं स्पेक्ट्रम। क्या बोलते हैं हम उसको? हम उसको बोलते हैं स्पेक्ट्रम। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि जो आपकी व्हाइट, जैसे कि आपने एक लाइट ली, कोई भी एक लाइट व्हाइट कलर की, टॉर्च, मोबाइल की, जो भी हो, जब आप उसको ऐसे मारेंगे तो आपको कुछ ऐसे विजिबल नहीं होगा, but when you pass it through the prism, हाँ, जब उसमें रिफ्लेक्शन होगा तो यू विल ऑब्जर्व दैट कि वो आपकी डिस्पर्स हो जाएगी इनटू सेवन कलर्स। बट क्या आप सोच रहे हैं कि व्हाइट लाइट सिर्फ सेवन कलर्स की बनी हुई होती है? देखिए ये हम लोग इजी करने के लिए बोलते हैं white light millions of colours की बनी हुई होती है, बट इजी करने के लिए हम लोग क्या बोलते हैं कि जो आपकी व्हाइट लाइट होती है वो सेवन कलर की बनी हुई होती है, जिस पैटर्न को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, विबग्योर। क्या बोलते हैं हम लोग? विबग्योर बोलते हैं। अब आपने एक चीज ऑब्जर्व करी होगी स्टूडेंट, वो आपकी स्प्लिट हो रही है। हम्म, तो वो स्प्लिट कैसे होती है student? According to its wavelength. Wavelength का मतलब क्या होता है कि वेव, उस कलर की वेव कितनी ज्यादा है, जैसे कि रेड कलर की वेवलेंथ बहुत ज्यादा होती है, हम्म, और उसकी स्पीड के अकॉर्डिंग वो आपकी स्प्लिट हो जाती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि मान लीजिए आपके पास ये prism है, दिस इज prism. मैंने आपको बताया था कि आपको इस तरीके से रिप्रेजेंटेशन दिखानी है उसकी। तो ये prism में क्या होगा, जैसे ही व्हाइट लाइट आप यहाँ से इस तरीके से पास कराएंगे बेटा, क्या, जैसे व्हाइट लाइट यहाँ से पास करेगी आपकी, तो आप यहाँ पे यही चीज ऑब्जर्व करेंगे, it will split into seven colours. क्या, it will split into seven colours, किस किस में, विबग्योर में टूटेगी ये, ठीक है, विबग्योर में। आ, ये आपकी violet, I don't have like इसी से बना लेते हैं, ठीक है, V I vib B G Y O and R आपको दिख रही है यहाँ पे, दिस जिसको मैं हटा रही हूँ अभी, दिस आर. तो आप देख रहे हैं बेटा ये आपके सात कलर्स में टूट गई। किसमें टूट गई आपकी? ये आपके सेवन कलर्स में यहाँ पे स्प्लिट हो गई, सेवन कलर्स में आपकी स्प्लिट हो गई। हम्म, सेवन कलर्स में कौन से हैं आपके? विबग्योर, विबग्योर, विबग्योर का मतलब क्या होता है बेटा? Violet, indigo, blue, green, yellow and orange, ठीक है। And this is white colour, this is white colour, this is white light, मतलब क्या, दिस इज व्हाइट लाइट. समझ में आया पॉइंट? यस मैम। तो इसका मतलब कि अगर कोई भी व्हाइट लाइट आपके prism से पास करे बेटा तो वो आपकी सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाएगी। एंड दिस कलर, ये जो बैंड्स ऑफ कलर हैं, ये दीज, ये जो बैंड ऑफ कलर है, This band of colour is called spectrum. इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? इसको हम लोग बोलते हैं स्पेक्ट्रम। समझ में आया इतना पॉइंट? जल्दी बताओ, समझ में आया नहीं समझ में आया? अगर समझ में आ गया तो इस बात पर रेड हार्ट कमेंट कर दो, जल्दी सेशन को भी लाइक कर दो। तो ये आपको समझ में आ गया dispersion of white light क्या होता है मैम, कि आपका व्हाइट व्हाइट लाइट का सेवन कलर्स में टूट जाना एंड उन कलर्स को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, विबग्योर बोलते हैं। तो prism has probably split the incident white light into a bands of colour and these bands of colour are called spectrum. तो various colour seen are violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. As you can see in this diagram. The splitting of white light into its component color is called dispersion. तो dispersion क्या होता है बेटा? आ, क्या white light का अपने component colors में टूट जाना, this is called uh, क्या dispersion of white light. तो आप यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे बेटा, this is the glass prism here, ठीक है। When you, अब देखो, अब आप बोलोगे मैम क्या सनलाइट व्हाइट है? आपको तो येलो सी बेटा सनलाइट व्हाइट होती है। अब आप बोलेंगे मैम कैसे, हम कैसे मान लें? कर लो ये एक्सपेरिमेंट, उठाओ prism, डालो सनलाइट उसके ऊपर और देखो अगर वो सेवन कलर्स में टूट गई तो व्हाइट लाइट है। हाँ, तो मतलब कि अच्छा, अब आप, आपके दिमाग में एक चीज आ रही होगी, मैम एक बात बताइए, चलिए ये सेवन कलर्स में टूट गई, बट क्या हम सेवन कलर्स को जोड़ के व्हाइट कलर बना सकते हैं? आ रही है दिमाग में नहीं आ रही आपको? ये तो समझ में आया कि when you pass the white light through a prism then it will split into seven colours and the bands of the colour called spectrum and this is called dispersion of white light. ये आपने अभी सीखा मेरे से। But the point is this कि ma'am if we add the seven colours can we get the white colour? Let's see. तो स्टूडेंट यहीं पे न्यूटन ने एक एक्सपेरिमेंट किया था जहां पे हमने देखा था कि उन्होंने दो prism को रखा था, बट एक prism को सीधा दूसरे prism को उल्टा करके रखा था। वहां पे हम लोगों ने क्या देखा था स्टूडेंट, वहां पे हमने यही चीज देखा था कि जब व्हाइट लाइट निकलती है, बताती हूँ आपको, रिकॉम्बिनेशन ऑफ prism हमने उसको बोला था, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है आपका recombination of spectrum colour to give a white light. तो आपके दिमाग में यह आ रहा होगा मैम कि अगर हम लोग सारे कलर्स को एक साथ मिला देंगे क्या हमें व्हाइट कलर मिलेगा, क्या हमें व्हाइट लाइट मिलेगी? तो let's see मिलेगी या नहीं मिलेगी student. We have just seen that white light can be disperse into seven its seven constituent colour. Newton showed the reverse of this is also true, that is the seven color light of the spectrum can be recombined to give a back white light. तो न्यूटन ने इसी देखो व्हाइट लाइट सेवन कलर्स में टूटती है, न्यूटन ने बताया कि भैया ये सेवन कलर्स जुड़ के भी व्हाइट लाइट बन जाएगी। अब कैसे बताया, क्या हुआ, let's see. चलिए तो स्टूडेंट क्या हुआ कैसे हुआ देखते हैं हम लोग यहाँ पे। अब आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से glass prism ले लेना है। ओके, ले लेंगे आप यहाँ से, ठीक है। तो हम ये देखेंगे यहाँ पे आपका कि आप यहाँ पे दो prism लीजिए। Let's take a two prism here. Okay, one is here and the second one is here. Done. Okay, but इसको उल्टा लेना था जिसको मैंने सीधा ले लिया। रुको यार, मे बी दिस, एक मिनट, इसको मुझे खुद से बनाना पड़ेगा। चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बना लेंगे खुद से भी। Just use these lines and you will get what you want. चलो बना लिया, ठीक है। तो हमने क्या देखा बेटा, हमने यहाँ से ये चीज ऑब्जर्व करी, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, यहाँ से ऐसी ये व्हाइट लाइट I, this white light incident on this prism आ गई, ठीक है। अब क्या होगा, ये prism क्या है, ये रिफ्लेक्शन को शो करेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, हम यहाँ पे देखेंगे विबग्योर में टूट जाएगी। किसमें टूटेगी आपकी, विबग्योर में, ठीक है। ऐसे ही आपका V G Y O R O, O भी तो चाहिए, okay done, but maybe this is not pretty much good visible to you all. Okay done. This, uh, ये जो स्पेक्ट्रम है, मतलब इस बैंड ऑफ कलर को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, स्पेक्ट्रम बोलते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे जब यहाँ से इस तरीके से पास करेगी इस prism से, अब यही लाइट तो निकल के जाएगी दूसरे prism में, मानते हो नहीं मानते हो इस बात को? यस मैम, यही लाइट निकल के जाएगी, तो इसका मतलब ये यहाँ से ऐसे पास करेंगे, इस तरीके से जब जाएँगे स्टूडेंट, तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, हम लोग यहाँ पे यही चीज ऑब्जर्व करेंगे कि ये इस तरीके से आएँगे यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पर ये ऐसे वाई आर, ठीक है, ऐसे निकलेंगे। तो अब हम देखेंगे बेटा ये यहाँ से कैसे निकलेगी, ये आपकी ऐसे निकल जाएगी, ऐसे। ये है recombination of prism to get a white colour from the combination of seven colours. So this is called recombination, recombination, ठीक है। आपने क्या करा, आपने दो prism को रिकम्बाइन कर दिया है। क्या करा आपने, आपने वापस से, अ, सेवन कलर से क्या बना दिए, व्हाइट लाइट बना दी। तो this is recombination of prism by a seven colours to get a white light, ठीक है। तो आपको करना है triangular glass prism PQR is placed on its base as shown in the figure and on the similar prism as shown in the figure. Inverted portion, मैंने बोलता ना उल्टा करके रखना आपको, uh, to its, uh, reflecting surface in the opposite direction. When a beam of white light is allowed to fall on the first prism PQR, then a patch of ordinary white light is obtained on a screen placed behind the second prism. तो यहाँ पर आपने क्या कर रखी है, देखो अब आपको व्हाइट लाइट नजर कैसे आएगी, व्हाइट लाइट नजर नहीं आती। मैंने आपसे क्या बोला, व्हाइट लाइट आपको नजर नहीं आएगी। आपको कब नजर आएगी, जब आपने यहाँ पर ऑलरेडी कोई स्क्रीन लगा रखी होगी। इस स्क्रीन पर आपको व्हाइट लाइट नजर आएगी। ये जो स्क्रीन आपने यहाँ पे लगा रखी है बेटा, इस स्क्रीन पर आपको क्या नजर आने वाली है, व्हाइट लाइट नजर आएगी। समझ गए वाला पॉइंट? यस मैम। तो इस स्क्रीन पर आपको व्हाइट लाइट नजर आएगी, देख रहे हो आप यहाँ पे, ठीक है। जैसे आप देख रहे हो पैच ऑफ व्हाइट लाइट, एक पैच बनता हुआ नजर आएगा। और ये पैच क्या है, दिस पैच, ये आपको पता चल रहा है कि यहाँ पे भाई सेवन कलर्स में टूटी थी, जब सेवन कलर्स में पास किया तब जाके आपका ये पैच आपको नजर आया। तो Newton explain this observation, Newton ने इस ऑब्जर्वेशन को एक्सप्लेन किया था। The first glass prism disperse the white light into seven colours. पहले में क्या हुआ, पहला जो glass prism आपने रख रखा था इस तरीके से, उसने क्या करा, उसने व्हाइट लाइट को सेवन कलर्स में स्प्लिट कर दिया और सेकंड glass prism ने उन सब सेवन कलर्स को रिसीव करा और रिकम्बाइन किया और ओरिजिनल व्हाइट लाइट की फॉर्म में फॉल कराया स्क्रीन पर। The recombination of seven colours produced by first prism is due to the fact that the second prism has been placed in reverse position due to which the refraction produced by the second prism is equal and opposite to that produced by the first prism. हम ये देखते हैं बेटा कि आप यहाँ पे prism को उल्टा क्यों रख रहे हैं, क्योंकि आप चाहते हैं कि जो रिफ्लेक्शन वहां से आया है same equal and opposite refraction कहाँ से हो बेटा, दूसरे वाले prism से हो, तभी तो जाके आपको व्हाइट लाइट मिलेगी। तो इस तरीके से बेटा हम लोग देखते हैं कि जब आप दो prism को कंबाइन करेंगे और वहां से आप व्हाइट लाइट को प्रोड्यूस करेंगे तो पहले व्हाइट लाइट आपकी सेवन कलर्स में टूटेगी, then वो सेवन कलर्स की लाइट क्या बना देगी, वापस से व्हाइट लाइट बना देगी। Done, easy peasy, yes ma'am, easy peasy. Next topic for this session will be rainbow. अब क्या है बेटा, अब रहेगा आपका rainbow. अब rainbow हम लोग समझते हैं बेटा, rainbow तो आपने मेरा समझा था, मेरे से याद है वो Video जहां पे मैंने आपको rainbow बनाना सिखाया था, या कोई ऐसा है जो भूल चुका है मैम का rainbow. मैंने आपको एक चीज बताई थी बेटा कि rainbow बनने के लिए सिर्फ तीन फिनोमेना होने चाहिए। rainbow बनने के लिए तीन फिनोमेना हमें चाहिए। वो तीन फिनोमेना, फिनोमेना क्या है बेटा, रिफ्रैक्शन या dispersion, रिफ्रैक्शन या फिर dispersion, ठीक है, dispersion. नेक्स्ट टी आई आर, ये क्या था, यही तो था पिक्चर का सबसे बड़ा, मैंने आपको बताया था T I, T I R की वजह से तो मामला हो रहा है सारा का सारा। तो T I R is what, total internal reflection, total internal reflection, ठीक है। And the next one is refraction. ये रिफ्लेक्शन है, ये रिफ्लेक्शन है, कभी इसको रेक्शन बना दो, रेक्शन मत बना देना इसका, ठीक है। And this is what, this is refraction, this is refraction. समझ गए ये नहीं समझ, जल्दी से बताइए, समझ गए ना वाला पॉइंट आप लोग? यस मैम, ये चीज हम लोग समझ गए। तो अब ये आपका इस, आपको तीन स्टेप्स याद रखना है और तीन स्टेप्स आप देख लेंगे rainbow का फॉर्मेशन कैसे होना है। Let's start the आपका। देखो अब आप सोच रहे होंगे मैम rainbow हमें पता है कि भाई सबसे ब्यूटीफुल फिनोमेना जो हमारे उसमें अर्थ में है रिफ्लेक्शन का, वो क्या है, uh, मतलब कि dispersion of white light का, वो है आपका rainbow. क्या है बेटा वो rainbow. बट आप सोच रहे होंगे ma'am dispersion of white light तो हमने समझ लिया कि आपका जो व्हाइट लाइट है जब वो prism पर पड़ेगी तो it will split into seven colours. But the question is here कि मैम एटमॉस्फेयर में prism कहां पर है, हमें तो prism लगेगा, बिल्कुल है prism. अब आप सोचोगे क्या वाटर ड्रॉपलेट्स, क्या स्टूडेंट वाटर ड्रॉपलेट्स जो है वही तो prism की तरह एक्ट कर रही हैं, है ना। तो मतलब कि क्या होता है, देखो आपको rainbow बनाने के लिए एक तरफ सनलाइट चाहिए और एक तरफ आपको क्या चाहिए, वाटर ड्रॉपलेट्स चाहिए। अब आप देखते हैं कि जब बारिश होती है तब हमें rainbow नजर आता है, जनरली कुछ सेकंड्स के लिए, कुछ मिनट्स के लिए। बट अगर मैं आपसे बोलूं कि आप rainbow को हर टाइम भी देख सकते हैं, तो आप बोलेंगे ma'am what is this, why are you joking, why are you kidding. So I am not kidding, I am saying yes, आप देख सकते हैं। आप बोलेंगे मैम कहाँ पर, वाटरफॉल के पास, नियर टू द वाटरफॉल। अब आप बोलेंगे हाउ, देखिए स्टूडेंट आपको पता है अगर वाटरफॉल हो रहा है कहीं पर तो वहां से ड्रॉपलेट्स निकल रही हैं वाटर की, और अगर वहां से बेटा सनलाइट उस पर पड़ रही है तो आप देखेंगे there is a beautiful rainbow there.
ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है बेटा, आपका एक ब्यूटीफुल rainbow आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो first of all we will see कि how rainbow formed and then हम लोग आगे का डिस्कशन करेंगे। चलिए, तो आप जल्दी से ये आप लिख लीजिए कि rainbow को होने के लिए ये चीजें लगने वाली हैं, रिफ्रैक्शन, टीआईआर और रिफ्रैक्शन, ठीक है, मतलब dispersion, TIR and refraction. So हम यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा, हम लोग यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करते हैं कि there is a, uh, water droplet here, ठीक है, this is water droplet, this is water droplet. तो हम यहाँ पे तो, अ, water droplet act as a prism here. क्या करेगी बेटा ये आपकी जो आपकी वाटर ड्रॉपलेट है, water droplet act as a prism, ये आपकी prism की तरह बेटा एक्ट करने वाली है। समझ गए वाला पॉइंट? यस मैम, ये चीज हम लोग समझ गए। व्हेन अ व्हाइट लाइट, इधर जब आपकी व्हाइट लाइट आएगी स्टूडेंट, तो हम यहाँ पे क्या चीज ऑब्जर्व करेंगे, हम यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करेंगे कि this white light split into seven colours like this, hmm, like, ठीक है, it will split into like this, ठीक है, ये आपके ऐसे टूट जाने वाली है सेवन कलर्स में, टूट जाएगी सेवन कलर्स में। ओके मैम, अब हम क्या देखते हैं बेटा, हम लोग ये चीज ऑब्जर्व करते हैं कि अब ये बाहर नहीं जाती। आपको पता है कि जनरली prism में क्या होता है कि अगर आपने दूसरा तो वो बाहर निकल जाएगी, ठीक है, बट ये बाहर नहीं जाती। हम यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा, ये जैसे थी ना, ये रिफ्लेक्शन होता है अंदर इसके, मैंने बोलता है ना रिफ्लेक्शन, और रिफ्लेक्शन होकर ये इस तरीके से टकराती है दूसरे सरफेस से, यहाँ पर टकराएगी, देन टकराने के बाद यहाँ से जब ये निकलेगी तो आपको क्या बनता हुआ नजर आएगा बेटा, rainbow बनता हुआ नजर आएगा। तो मतलब कि ये ऐसे निकल जाती है, देखो, ठीक है, ऐसे लाइक दिस, ऐसा कुछ, एंड यहाँ से इस तरीके से निकल जाएँगे, ठीक है, यहाँ से ये ऐसे, अ, बाहर की तरफ यहाँ से निकल जाएगा। ओके डन, मतलब आपको समझ में आ गया वाला पॉइंट, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा आपका rainbow का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, सेवन कलर्स ऐसे आपके बाहर आ जाते हैं एंड यहाँ पे आपको क्या दिख जाता है, यहाँ पे आपको rainbow दिख जाता है। But the point is this ma'am, यहाँ पे पॉइंट ये है हमारा कि हुआ कैसे, हाउ इज दिस पॉसिबल कि ये बाहर नहीं निकला, ये अंदर ही रिफ्लेक्शन इसके हो गया रेन ड्रॉप के अंदर। अब मैं आपको वो बताती हूँ, देखो ये तो आपको समझ में आता है, पहला स्टेप आपको समझ में आता है, dispersion क्यों लिखा था मैंने वहाँ पे, फॉर श्योर, अब तो आपको समझ में आता है क्योंकि मैम व्हाइट लाइट पड़ी and then it, it will split, it is, uh, splitting into seven colours. Okay done, yes ma'am. And अब मैंने सेकंड स्टेप को dispersion ऑफ वो, uh, टीआईआर क्यों बोला था, लेट्स सी। चलिए तो, uh, मैंने आपको एक बात बताई थी बेटा कि मान लो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक ऐसा केस इमेजिन करो कि एक बंदा पूल के नीचे बैठा हुआ है, ठीक है, अब पूल के नीचे उसकी कोई भी चीज गिर गई है, कोई भी चीज गिर गई का मतलब ये नहीं है कुछ भी, मतलब कि कोई ऑब्जेक्ट उसका गिर गया, मे बी उसका मोबाइल फोन गिर गया है, कुछ भी, ठीक है। तो उसने क्या करा, वो गया उसको बचाने के लिए, ठीक है, और उसके हाथ में टॉर्च है, वो देख रहा है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि कुछ टाइम तक तो टॉर्च नजर आ रही है बाहर को, मतलब लाइट नजर आ रही है, बट थोड़ी देर बाद हमें लाइट नजर नहीं आ रही बाहर को आती हुई। अब ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ स्टूडेंट, हम यहाँ पे ये देख रहे हैं कि मान लीजिए this is the water surface and this is the water here, This is what, this is, यहाँ पे ये आपका पूरा है वाटर, दिस इज वाटर। यहाँ मैं नहीं बना रही यार, बहुत टाइम लग जाएगा। चलो देखो, तो हम देख रहे हैं बेटा यहाँ पे आपने रख रखी है टॉर्च, आपने क्या रख रही है यहाँ पे, आपने रख रखी है टॉर्च। तो आप देखेंगे बेटा यहाँ से आपको पता है कि टॉर्च जो है वहां से ऐसे रोशनी तो निकलने वाली है फॉर श्योर, है ना। वो लड़का गया ना अपना फोन ढूंढने के लिए, तो जब वो अंदर कूद गया पानी के, तो जब वो कूदा तो उसने यहाँ पे टॉर्च, वो टॉर्च से लेके घूम रहा है, ठीक है, जिससे उसको दिख जाए। तो हम यहाँ से क्या देखेंगे बेटा, हम लोग यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करेंगे कि अब आपका ये तो है water, this is the water here, and ऊपर क्या है, स्विमिंग पूल से ऊपर क्या है, एयर है ना, मीडियम, अरे है तो एयर ही ना, कोई आप बक्सा थोड़ी लिए बैठे हो, तो एयर है वहां पे, ओके। तो मैम हम देख रहे हैं यहाँ पे मीडियम हो गया चेंज, क्या हो गया, मीडियम हो गया यहाँ पे चेंज। एयर जो है बेटा वो आपका, वो आपका रेयरर मीडियम है, और बेटा जो आपका वाटर है ये आपका डेंसर मीडियम है। क्या है ये आपका, ये आपका डेंसर मीडियम है। समझ में आया इतना पॉइंट? यस मैम, वाटर आपका डेंसर मीडियम है और एयर आपका रेयरर मीडियम है। तो हम यहाँ पे क्या चीज ऑब्जर्व करते हैं बेटा, हम लोग यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करते हैं कि आपकी जो जब ये यहाँ से ऐसे जाएगी, जब लाइट ऐसे जाएगी तो अब आपको क्या लगता है ये ऐसे चली गई, ठीक है, तो ये आपकी इंसिडेंट रे हो गई, क्योंकि अभी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही है, तो यहाँ पे this is the normal here. तो आपको पता है स्टूडेंट कि ये आपकी डेंसर से रेयरर में जा रही है, तो ये अवे फ्रॉम द नॉर्मल चली जाएगी, ठीक है, ये इस तरीके से जाती चली जाएगी। अब आपको पता है कि जो आपकी इंसिडेंट रे है वो अलग अलग एंगल्स पे पड़ने वाली है, बिल्कुल मैम अलग अलग एंगल्स पे वो आपकी पड़ने वाली है कुछ इस तरीके से। बट हम ये देखते हैं ठीक है अलग अलग एंगल्स पे पड़ रही है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो टॉर्च को मूव कर रहा है, मूव कर रहा है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं जब आपकी रे यहाँ पर पड़ी तो this is the normal here, तो आपकी ये आपकी जो रे है वो इधर साइड आ जाएगी। जब ये वाली, अब एक टाइम ऐसा आया स्टूडेंट कि इंसिडेंट रे इस तरीके से यहाँ पर फॉल हुई, क्या वक्त आया वो वक्त ओ, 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 ठीक है, वो टाइम कुछ ऐसा आया कि आपकी इंसिडेंट रे, आपकी जो इंसिडेंट रे थी बेटा वो कुछ इस तरीके से फॉल कर गई यहाँ पर, किस पे, वाटर के सरफेस पर, कि आपकी जो रिफ्लेक्टेड रे थी उसने नॉर्मल के साथ 90 डिग्री का एंगल बना लिया। क्या आपकी इंसिडेंट रे एक ऐसे एंगल से क्या हुई, मतलब कि यहाँ पे इंसिडेंट हुई कि आपकी रिफ्लेक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ क्या बना लिया, 90 डिग्री का एंगल बना दिया। क्या बनाया, 90 डिग्री एंगल बनाया, और 90 डिग्री का एंगल बनाकर वो वाटर के सरफेस के साथ ही एज इट इज निकल ली। अब इसके बाद हमने ये चीज ऑब्जर्व करी स्टूडेंट कि अब अगर ये रिफ्लेक्टेड रे 90 डिग्री का एंगल बना चुकी है तो अब तो 90 से ज्यादा के बनाने वाली है फॉर श्योर, बनाने वाली नहीं बनाने वाली है। तो मतलब कि अब मैम जो आपकी टॉर्च की लाइट है वो बाहर नजर ही नहीं आएगी, अब वो अंदर को ही रिफ्लेक्ट होगी। कैसे देखो, जब दूसरी बार इंसिडेंट रे निकली, ठीक है, तो हमने देखा वो ऑलरेडी, हमने क्या देखा था, हमने ये देखा कि वो ऑलरेडी आपकी क्या कर चुकी थी, 90 डिग्री का एंगल इंसिडेंट होने के बाद आपका रिफ्लेक्टेड रे होती है जब वो मीडियम चेंज करती है। बट हम देखते हैं यहाँ पे अब ये रिफ्लेक्टेड रे नहीं रहेगी, अब ये क्या रहेगी बेटा, अब ये रहेगी आपकी रिफ्लेक्टेड रे। क्यों? क्योंकि हम देखेंगे बेटा यहाँ पे कि आपकी ये जो रे है ये यहीं पर अंदर को ही रिफ्लेक्ट हो जाएगी। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपकी जो रिफ्लेक्टेड रे है उसने ऑलरेडी नॉर्मल के साथ 90 डिग्री एंगल बना दिया था। यहीं पर कॉन्सेप्ट आता है क्या, क्रिटिकल एंगल। क्या? क्रिटिकल एंगल, ठीक है। अब क्रिटिकल एंगल क्या होता है बेटा, एंगल ऑफ क्रिटिकल एंगल होता है कि जब आपका जब आपकी ये जो नॉर्मल है और ये रिफ्लेक्टेड है आपस में 90 डिग्री एंगल बनाती हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आपका क्रिटिकल एंगल का कॉन्सेप्ट आ जाता है। मतलब कि अब आपका, अ, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है, अब आप यहाँ पर देख रहे हैं ये आपका क्रिटिकल एंगल हो गया, ठीक है। तो आप देखते हैं जब आपका angle of incidence critical angle से ज्यादा हो जाता है तब हम देखते हैं बेटा, तब आपका फॉलो होता है टीआईआर। क्या फॉलो होता है आपका? टीआईआर फॉलो होता है जब आपका आई हो जाता है क्रिटिकल एंगल से ज्यादा, क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। और जब आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस ज्यादा हो जाता है बेटा तब हम देखते हैं, तब आपको देखने के लिए क्या मिल जाता है, टीआईआर मिल जाता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो इसका मतलब मैम यहाँ पे टीआईआर हो जाएगा, है ना, रेन ड्रॉप्स में टीआईआर हो जाएगा। तो इसका मतलब आपके जो रेन ड्रॉप्स होंगे वो किसकी तरह एक्ट कर रहे होंगे बेटा, वो एक्ट कर रहे होंगे prism की तरह। तो the most beautiful example of spectrum form by the dispersion of sunlight is provided by nature in the form of rainbow. The rainbow is an arc of seven colours visible in the sky which is produced by the dispersion of sunlight by dropping by rain drops in the atmosphere. The rainbow is actually a natural spectrum of sunlight in the sky. The rainbow is formed in the, uh, sky when the sun is shining and it's raining at the same time. ठीक है, अभी आपको मैंने बताया कि क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस जो था आपका वो कब बना, जब आपकी नॉर्मल ने रिफ्लेक्टेड रे के साथ 90 डिग्री का एंगल बना दिया। उसके बाद जो आपकी इंसिडेंट रे आएगी बेटा वो आपकी मतलब कि 90 डिग्री से ज्यादा के एंगल पर ही क्या करेगी, अब रिफ्लेक्ट करेगी। तो इसका मतलब यहाँ पर आपका क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस से ज्यादा होगा आपका इंसिडेंट रे का एंगल। तो मतलब कि उस टाइम पर आपका क्या देखा जाएगा बेटा, उस टाइम पर आपका देखा जाएगा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। समझ गए वाला पॉइंट? Yes ma'am. तो rainbow is always formed in a direction opposite to that of sun. A rainbow is produced by the dispersion of white light, uh, sunlight by raindrops in the atmospheric, uh, atmosphere. Each raindrop act as a tiny glass prism splitting the sunlight into spectrum. वही चीज है। तो बेटा हम यहाँ पे क्या देखेंगे कि जो आपका रेन, अ, रेन ड्रॉप्स होंगे वो किसकी तरह एक्ट करने वाली हैं, वो एक्ट करने वाली हैं एज अ glass prism. ठीक है, अब आप देख रहे हैं बेटा यहाँ पे आपका हो रहा है TIR. As you can see in this diagram कि आपकी वाटर ड्रॉपलेट है एंड then आपकी वाटर ड्रॉपलेट देखो आप, अब, अब मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ, मैंने आपको पूरा ये चीज सिखा दिया है क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, ये मैंने आपको बता दिया। मान लो this is the water droplet here, this is water droplet here, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या चीज ऑब्जर्व करेंगे बेटा, यहाँ से आपकी ये व्हाइट लाइट आएगी which is from sun, okay. तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, हम लोग यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करेंगे, रुको एक मिनट, ओ, ओ। तो हम लोग यहाँ पे ये चीज क्या हो रहा है, ठीक है, तो हम यहाँ पे ये चीज देखेंगे कि ये आपका किसमें टूटेगा, सेवन कलर्स में टूटेगा, ठीक है। आपका ये सेवन कलर्स में इस तरीके से स्प्लिट हो जाएगा, ऐसे होगा कि नहीं होगा? यस मैम होगा, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा ये। अब हम देखेंगे कि यहाँ पर देखो ये पहला फिनोमेना हो गया। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे पहला आपको यही डायग्राम बनाकर आना है बेटा जब भी वो आपसे rainbow के बारे में पूछेंगे, ठीक है। पहला आपको समझ में आ गया कि this is dispersion, dispersion मतलब कि dispersion ऑफ व्हाइट लाइट यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल रहा है, व्हाइट लाइट, ठीक है, ओके। सेकेंड स्टेप में आप क्या देखेंगे, सेकेंड स्टेप में आप देखेंगे टीआईआर को, टीआईआर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और हम देखते हैं सारी रेस टीआईआर नहीं फॉलो करती है, कुछ ही रेस, क्योंकि आपको पता है ना कि कुछ रेस तो एज इट इज भी निकल जाएंगी यहाँ से prism से, है ना। टोटल वही रेस, अ, वो करेंगी जो आपकी क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस से ज्यादा होंगी, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। आप सिर्फ अपने लेवल पर भी इतना याद रखो क्योंकि इससे ज्यादा आपसे डिस्कशन होगा क्लास ट्वेल्थ में Physics के साथ, ठीक है। तो जब आप वहां पे पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये टीआईआर और कैसे हो रहा है, ठीक है। आ, तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, दीज जो आपकी रेज हैं ये इस तरीके से यहाँ से ऐसे आपकी देखो जैसे यहाँ से निकल रही है ना, ये इस तरीके से यहाँ से निकल जाएंगे। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, यहाँ पे वही होगा अब आपका ऐसे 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 ही आपकी आपको यहाँ से निकलती हुई नजर आएंगी। ओके डन, समझ में आया। And then it will out like this. Okay, अभी आपकी कैसा, ओ अभी चला जाता सारा, ऐसे ही आपकी बाहर आ जाएगी, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से। तो ऐसे आपका rainbow का फॉर्मेशन होता है। And this is what third step. This third step में आप देख रहे हैं इसमें भी तो रिफ्लेक्शन ही हुआ है, क्योंकि एक मीडियम से दूसरे मीडियम में आई है लाइट, कहाँ से भैया, वाटर ड्रॉपलेट है, ये रेन ड्रॉपलेट है और ये आपका एयर है, तो मीडियम चेंज हो गया आपका, तो मतलब यहाँ पर भी आपका रिफ्लेक्शन देखने को मिलता है और इस तरीके से होता है आपका rainbow formation. This is what, this is rainbow formation. बस ये डायग्राम बनाकर आना और देखना, मैं देखती हूँ कौन काटता नंबर, कोई काट ही नहीं सकता, समझ गए। चलो स्क्रीनशॉट लो पहले इसका। तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा, the rainbow drops in the atmosphere act like the small prism. As a white light enters and leaves these raindrops, the various colored rays present in white light are reflected by different amounts, due to which an arc of seven colors called rainbow is formed. तो हम देखते हैं बेटा एक आर्क हमें नजर आती है, ठीक है। अब आपको पता है कि यहाँ पे स्पीड ऑफ लाइट अलग होती है हर, अ, कलर की। जब वो एयर में ट्रैवल कर रही होती है तो वो सेम स्पीड से ट्रैवल करती हैं, किससे, three into ten to power eight metre per second से। बट जब मीडियम चेंज होता है, रिफ्लेक्शन होता है स्टूडेंट, तब हम देखते हैं कि उनकी स्पीड चेंज हो जाती है। जैसे, अ, जो रेड लाइट होती है उसकी स्पीड सबसे ज्यादा होती है। क्या रेड लाइट की स्पीड सबसे ज्यादा होती है? The formation of rainbow can be explain with the help of diagram as shown in the figure. A ray of light, अब आप देख रहे हैं यहाँ पे स्टूडेंट, ये सन से एक रे आ रही है आपकी, ठीक है, this is white light from the sun here. Next this is the, uh, rain drop here, and ये जो रेन ड्रॉप है बेटा, वो रेन ड्रॉप हमें क्या चीज दिखा रही है यहाँ पे, ये जो रेन ड्रॉप है आपकी, इसमें क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका टीआईआर हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा है, बताइए जरा, हो रहा है नहीं हो रहा है? यस मैम हो रहा है। टीआईआर कब होता है, जब आपका angle of incidence, critical angle of incidence से ज्यादा हो जाता है, ठीक है, जब आपका टीआईआर होता है, मतलब कि इंसिडेंट रे एक ऐसे एंगल पे गिरी थी कि आपका जो नॉर्मल है और रिफ्लेक्टेड है उन्होंने आपस में क्या बना दिया, 90 डिग्री एंगल बना दिया। This is called critical angle of incidence. And अगर आपका क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस कम हो गया किससे, इंसिडेंट रे से, तब आपका हमें क्या देखने के लिए मिलता है बेटा, तब हमें देखने के लिए मिलता है आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। समझ गए? This spectrum undergo total internal reflection within the rain drop and finally reflected out of the rain drop. और वापस से रिफ्लेक्ट आउट होगा। रिफ्लेक्शन क्यों होगा? कोई बच्चा मेरे से ये नहीं पूछेगा कि मैम रिफ्लेक्शन क्यों होगा, क्योंकि बेटा आपको पता है वाटर ड्रॉपलेट मतलब जो आपकी रेन ड्रॉपलेट है और जो आपका एयर वाला मीडियम है वो दोनों ही अलग मीडियम है, मतलब there is a rare medium and there is a denser medium. So इस वजह से हम लोग क्या देखेंगे वहां पे, हम लोग ये चीज देखेंगे कि आपका रिफ्लेक्शन होगा। This, this spectrum produced by the raindrop in the atmosphere is seen from the earth. हम ये देखते हैं बेटा, हम ये अर्थ से इजीली देख पाते हैं। The red color of spectrum appear at the top of the rainbow, whereas the violet color appear at the bottom. The formation of seven colors rainbow in the sky shows the white light consists of a mixture of seven colors light. अब ये जो rainbow का फॉर्मेशन है बेटा, ये हमें यही चीज दिखा रहा है कि जो आपकी व्हाइट लाइट होती है वो क्या होती है बेटा, आपकी व्हाइट लाइट आपकी सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाती है। अब आते हैं बेटा हमारा, हमने टॉपिक देख लिया सारा कि आपका glass prism क्या होता है। मैंने पहले glass prism समझाया आप लोगों को, फिर मैंने आपको rainbow बनाना सिखा दिया, मैंने आप लोगों को रिकॉम्बिनेशन भी सिखाया, मैंने आपको dispersion ऑफ व्हाइट लाइट सिखाया। अभी आपको एक एक्टिविटी 10.1 गिवन है बेटा, which is based on this topic. तो जल्दी से आप एक्टिविटी खोल लीजिए अपनी बुक के अंदर और जो एक्टिविटी बोल रही है वो आपको करना है। ओके डन, ठीक है। तो fix a sheet of white paper on a drawing board. जब वो कुछ नहीं है, जितना भी बोल रहे हैं ना उसको ना एक पेपर पे बना के दिखाना है, ठीक है। वैसे ये प्रैक्टिकल किसमें होता है, ये एक्टिविटी स्टूडेंट्स खुद से करते हैं, मतलब क्योंकि हम यहाँ पे बता देते हैं उनको कि क्या क्या चीज कैसे होनी है। But I am here, so why there is a fear, मैं बता रही हूँ ना पूरी एक्टिविटी। देखो आपको एक sheet of white paper, drawing board, drawing pencil और उससे फिट कर दो पेपर, ठीक है, okay. Place a glass prism in such a way that it rest in its triangular base. अब आपको उस पर glass prism को रखना है इस तरीके से कि ट्रायंगुलर बेस उसके ऊपर आ जाए। Trace the outline of prism using a pencil. भैया पेपर लो, पेपर पर रखो prism और सीधा इसके ऊपर क्या लगाओ, पेंसिल से ट्रेसिंग कर लो। ये ना जब आप क्लास, अभी आप क्लास टेंथ में आपके टीचर ने ये कराया भी होगा, अगर आपका ये चैप्टर चल रहा होगा स्कूल में, उन्होंने ये एक्टिविटी आपको लैब के अंदर कराई हुई भी होगी, ठीक है। आ, फिर वो बोर्ड पेन्स को हम लोग यूज करके उससे टक करेंगे। ट्रेस आउटलाइन, फिर आप आउटलाइन ट्रेस कर देंगे। Draw a straight line PE incline to one of the refracting surface. अब आपको क्या करना है कि स्ट्रेट लाइन बनानी है आपको पीई की, इंक्लाइन मतलब इंसिडेंट रहे एक तरीके से, ठीक है। से A B of the prism, fix two pin say at a point P Q on the line P as shown in figure, ठीक है। मैं बता रही हूँ अभी आपको, मैं बना के दिखाऊंगी आपको ये figure. Next look for the images of the pin fixed point P Q through the outer face. देखो मैं आपको सिंपल सी बता रही हूँ, ये जो आपकी एक्टिविटी है ये पूरी तरीके से कैसी है, prism पकड़ो और prism को चिपका दो पेपर पर और पेपर को रोक दो पिनों से, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, वही एक इंसिडेंट रे डालो पी क्यू, वहां पे पिने सेट कर दो, ठीक है, कर दोगे पिने सेट। उसके बाद आपको पता है कि अब वहां पे क्या होगा, रिफ्लेक्शन होगा। अब आपको रिफ्लेक्शन दिखाना पड़ेगा। Fix two pins at a point R S such that the pins at R S and the images of the pins of P Q line on the same straight line. Remove the pins and the glass prism. अब आपको क्या करना है, अब उन पिन्स को रिमूव करो और glass prism को रिमूव करो और लाइन पी को मीट करो। अब At point E. Similarly, join the produ-, uh, produce the point R and S. Let these lines meet the boundary of the prism E F respectively, join E and F. और आप क्या करो, उन लाइंस को मीट करा दो सही से, ठीक है। ग्ला-, पेपर लो, पेपर पे prism रखो, आउटिंग करो और क्या करना है, एक इंसिडेंट रे, अ, डलवाओ वहां पे पीई की, एंड then क्या करो, उस पर पिन वगैरह, अ, लगा लो, ठीक है। और उसके बाद, उसके बाद उन पिन्स को भी रिमूव करो, उनको किसको रिमूव करो, prism को भी हटाओ एंड देन आउटिंग करो एंड वहां से निकालो पूरा का पूरा जो आपकी एक्टिविटी है। कुछ नहीं है, जो हमने अभी तक वो देखा था ना, अ, जो मैंने आपको prism वगैरह बनाना सिखाया था वही है, बस आपको वही चीज करके दिखानी है। समझ में आया वाला पॉइंट? आगे समझ में वाला पॉइंट, चलो ठीक है। तो अब हम लोग देख लेते हैं बेटा इसको। तो draw a perpendicular of the reflecting surface AB and AC on the prism at a point A and respectively, mark the angle of incident. अब आपको क्या मार्क करना है बेटा, वहां पे आपने जो फिगर पूरी बनाई है, और पिने लगा लगा के, रेज बना बना के, अब उसमें क्या आपको मार्क करना है बेटा, एंगल ऑफ इंसिडेंस मार्क करना है, angle of reflection and angle of emergence. Okay done, आ जाओ जरा मेरे साथ। अब, अब जरा हम लोग देखेंगे ये क्या क्या बोल रहे हैं हमसे। तो सबसे पहले एक prism लो, पेपर लेना है, पेपर के ऊपर prism लेना है, बट अभी मैं यहाँ पे सिर्फ prism ले रही हूँ, ठीक है, वो आपको पता है। फिर यहाँ पे वही पिनों से चलेगा सारा खेल। ओके डन, ठीक है, हमने prism ले लिया। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पे क्या क्या हमसे बोल रहे हैं करने के लिए। Fix a sheet of white paper and drawing a, uh, board, uh, using drawing pins, ठीक है, and place a glass prism in such a way that it rests on the triangular base, uh, trace the outline. Outline आपने ट्रेस कर ली, ठीक है, using a pencil. Draw a straight line PE inclined to one of the reflecting surfaces. अब आपको इस तरीके से एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस के लिए इंक्लाइन वो बनानी है, मतलब कि ऐसी, this ray, this is PE, ठीक है, पॉइंट आपको मार्क करना है यहाँ पे P एंड E, और यहाँ से एक रे आपको इस तरीके से डालनी है। अब आपको पता है this is the incident ray here, तो अगर ये इंसिडेंट रे है स्टूडेंट, तो हम यहाँ पे क्या चीज ऑब्जर्व करेंगे, चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो draw a straight line P inclined at one of the reflecting surface से A B of the prism, ठीक है, ए बी, ये दिस, ये बोल, ये बोल रहे हैं कि आपका जो सरफेस है ए बी है, ये ए बी पे आपने एक इंक्लाइंड रे, अ, अ, ड्रॉ करनी है P E. Next, fix two point such a point P Q on the line PE as shown in figure. अब आपको टू पिन सेट कर देनी है पी एंड क्यू पर ऑन द लाइन पी, ठीक है, पीई पर पी क्यू आपको दो पिन, दो पिन सेट कर देनी है, ठीक है। समझ गए वाला पॉइंट आप लोग? यस मैम, यहाँ पे इस तरीके से ये आपका ई हो गया, ठीक है। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे ई नहीं, ये आपका यहाँ पे ई है और ये आपका क्यू है, ठीक है। कर दोगे पिन सेट? ओके मैम, कर देंगे हम लोग यहाँ पे पिन सेट। नेक्स्ट आपको क्या करना है, चलिए नेक्स्ट आपको करना है look at, uh, for the image and fix the point Q through the other surface, मतलब उस इमेज को देख के बस वैसे ही आपको क्रिएट करना है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, अब मैं आपको पूरा बता रही हूँ यहीं से कि यहाँ से क्या होगा बेटा, उस इमेज को देख देख के आपको सारा काम करना है, ठीक है। एक्टिविटी गिवन है और ये आपको खुद से करनी है, लैब के अंदर होगी एक्टिविटी, पिन और prism को यूज करके, बट मेरे पास ना तो पिन इस टाइम पे ना ही prism है, तो ऐसे ही देख लो। तो आपको पता है this is the normal here, this is normal here, ठीक है। नॉर्मल और इंसिडेंट रे, ये नॉर्मल होगी ना आपकी जो 90 डिग्री के एंगल पर डलती है, ठीक है, और नॉर्मल और ये नॉर्मल होगी। तो अब हम यहाँ से क्या देखेंगे बेटा, अब आपकी जो रे है ये यहाँ से इस तरीके से ये आपकी एयर से किसमें जा रही है बेटा, ये आपकी एयर से prism के अंदर जा रही है, तो मतलब prism आपका डेंसर मीडियम होगा and this is the rarer medium here. तो हम यहाँ पे क्या चीज ऑब्जर्व करेंगे बेटा, हम लोग यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करेंगे कि ये अवे फ्रॉम द वो टुवर्ड्स, uh, द नॉर्मल चली जाएगी इस तरीके से, ठीक है। अब now this is the refracted ray here. अब हम देखेंगे this is the normal for this refracted ray. अब हम क्या देखेंगे बेटा, एज इट इज तो जा नहीं सकती थी रिफ्रैक्टेड रे क्योंकि prism है यहाँ पे। तो अब ये जो रिफ्रैक्टेड रे है आपकी, वो भी आपकी क्या करेगी, अब ये देखो ये आपकी मीडियम चेंज करके आ रही है, ठीक है, आपका ये मीडियम चेंज करके आ रही है, तो हम देखेंगे ये आपकी कहाँ से आ रही है, डेंसर से रेयरर मीडियम आ रही है, prism से एयर में आ रही है, तो मतलब ये आपकी कहाँ जाएगी, ये आपकी अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाएगी and this is emergent ray. तो अब अगर हम लोग इसको लेबल करेंगे बेटा, तो हम लोग यहाँ पे क्या चीज लिख सकते हैं कि ये वाली जो है this is incident ray, incident ray and this ray is called emergent ray. और ये वाली कौन सी रे है बेटा, ये है आपकी emergent ray, emergent ray and this is your refracted ray, this is your refracted ray. अब मैं जरा इसी में एंगल्स मार्क कर रही हूँ क्योंकि आपको एंगल्स भी बताने हैं वहां पे। अब आप ध्यान से देखो, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में बनने वाला angle, angle of incidence, done, yes ma'am. आपका यहाँ पे रिफ्रैक्टेड रे आपकी यहाँ पर है बेटा, ये वाले भी नॉर्मल है, ये वाली भी, हम इसको बोलेंगे आर वन, हम इसको बोलेंगे R two, angle of reflection one and angle of refracted ray. फिर आपकी इमर्जेंट रे और नॉर्मल के बीच में बनने वाला एंगल होता है एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है। और आपको पता है स्टूडेंट एंगल ऑफ डेविएशन क्या होता है, देखो prism होने की वजह से आपकी जो इंसिडेंट रे है, अगर prism नहीं होता तो इंसिडेंट रे कुछ ऐसे जाती, बट वो ऐसे नहीं जा पाई, वो prism होने की वजह से इतना डेविएट कर गई, कितना, जितनी इमरजेंट, इमरजेंट रे तो है, इंसिडेंट रे ऐसी तो डेविएट हुई है। तो इन दोनों के बीच का ये जो डिफरेंस है ना, this deviation is called angle of deviation, this is angle of deviation. बस ये आपको लैब के अंदर करके दिखाना है बेटा, using the pens and paper and the prism. Okay done, बस इतना सा है, ये स्क्रीनशॉट ले लो, इजी पीजी। और आपको पता है एंगल ऑफ इंसिडेंट क्या होता है, एंगल ऑफ, अ, रिफ्लेक्शन क्या होता है, ये सारी चीजें भी आपको अच्छे से मालूम है, समझ गए। तो बस इसी के साथ आप हम इस सेशन को एंड कर रहे हैं स्टूडेंट। मैंने आपको सारी इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे करा दी। अगर आपको सेशन पसंद आया तो जल्दी से इसी बात पर रेड हार्ट कमेंट करिए और सेशन को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। आपको पता है कि Magnet Brains आपको free of cost education provide कराता है बेटा। अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं तो हम आपको केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes. Students अगर आपको E-book एंड E-Notes चाहिए उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाओ और जल्दी से ग्रैब करो। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. इन सबके थ्रू आप हमें फॉलो भी कर लीजिए। अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट सेशन में, जहां पर हम लोग क्या डिस्कस करेंगे ये आप लोगों के लिए सरप्राइज है, तो जरूर आएगा सेशन के लिए और बने रहेगा मेरे साथ Magnet Brains पर। Thank you so much.